सिर्फ सच। क्या आपके घर में बिजली कनेक्शन है? जरूर होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं बिजली के पुराने मीटर में और स्मार्ट मीटर में क्या अंतर है? जब देश में बिजली आई तब मीटर नहीं हुआ करता था, फिर धीरे धीरे समय बदला और मीटर सभी घरों में लगाए गए। अब टेक्नोलॉजी और भी बढ़ गई है। ऐसे में अब पुराने मीटर को हटाकर नए मीटर को लगा दिया गया है। चलिए जानते हैं दोनों मीटर के अंतर के बारे में। मीटर क्यों लगाया जाता है? महंगाई को देखते हुए खपत किए गए बिजली का पता लगाने के लिए मीटर लगाया जाता है। इस मीटर की मदद से आप इस बात का पता लगा सकते थे कि आपने पूरे महीने में कितनी बिजली की खपत की है। ऐसे में लोग बिजली का इस्तेमाल भी कम करते हैं। आइए जानते हैं इस स्मार्ट मीटर में क्या है खास। स्मार्ट मीटर में आपको बिजली फोन से रिचार्ज करना होगा। स्मार्ट मीटर में बिना रिचार्ज किए आप बिजली नहीं चला पाएंगे। रिचार्ज के प्लान के मुताबिक आपका बिजली खपत कर सकेंगे। स्मार्ट मीटर से उपभोक्ताओं को पहले से ही पता होगा कि कितना बिजली बिल खपत करना है। इसका फायदा यह है कि अगर आप बाहर जाते हैं तो आपको एक भी रुपए नहीं देना होगा। स्मार्ट मीटर के कई फायदे हैं। स्मार्ट मीटर लगाने के बाद कोई भी व्यक्ति किसी भी तरह से बिजली की चोरी नहीं कर सकता। ऐसे में सभी को ईमानदारी से बिल भरना होगा। जिस वक्त से यह तय हुआ है कि पुराने बिजली मीटरों की जगह नए स्मार्ट मीटर लगाए जाएंगे, तभी से ये जगह जगह पर विवाद भी जारी है कि सामान्य मीटरों की तुलना में स्मार्ट मीटर का बिल ज्यादा आता है। कई शिकायतें भी हो चुकी हैं, लेकिन पुख्ता तौर पर इसका अभी तक निराकरण नहीं हो सका है। मध्य प्रदेश के जबलपुर की बात करें तो बिजली कंपनी और ठेकेदार कंपनी मिलकर स्मार्ट मीटर लगा रहे हैं, लेकिन जनता के दिलो दिमाग में यह सवाल अभी भी जस का तस है कि क्या स्मार्ट मीटर जनता की जेबें ज्यादा तेजी से खाली करेंगे। इधर पूर्व क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी के अधिकारी भी निश्चित तौर पर कुछ कहने की स्थिति में नहीं है। अफसरों का कहना है कि स्मार्ट मीटर की परफॉर्मेंस के बारे में अभी कुछ नहीं कहा जा सकता। जबलपुर सहित कंपनी के दायरे में आने वाले सभी जिलों में स्मार्ट मीटर लगाने का काम जारी है, लेकिन तय हुआ था कि कंपनी प्रत्येक जिले में पांच प्रतिशत घरों में रैंडमली दो मीटर लगाएगी, एक वर्तमान मीटर और दूसरा स्मार्ट मीटर, ताकि उपभोक्ता दोनों मीटरों की लाइव परफॉर्मेंस देख सके। लेकिन ताजा शिकायत है कि कंपनी ऐसा करने से बचती नजर आ रही है। बहुत थोड़े से स्थान हैं जहां दो मीटर वाली शर्त पूरी की गई है।
हालांकि कंपनी ने इस बारे में किसी तरह की जांच नहीं की है। दरअसल बिजली चोरी रोकने और लाइन लॉस कम करने के लिए बिजली कंपनी ने स्मार्ट मीटर की तरकीब निकाली है, लेकिन कंपनी स्मार्ट मीटर में ज्यादा बिल आने को लेकर मौन है। आपको बता दें कि निर्धारित शेड्यूल के मुताबिक स्मार्ट मीटर लगाने के नौ सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए के काम को मई दो हज़ार चौबीस में पूरा हो जाना था, लेकिन ऐसा होना संभव नहीं है। अभी तक दस लाख स्मार्ट मीटर लग जाने थे, पर अभी ये संख्या तीन लाख ही पहुंच सकी है। मध्य प्रदेश के जबलपुर के अलावा पंद्रह जिलों में स्मार्ट मीटर पर काम हो रहा है।
सिर्फ सच।